अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार और एक ही पैन में बनने वाला झटपट चिकन एग फ्राइड राइस, जो बहुत ही क्विक और बहुत ही मज़े का बनके तैयार होता है। तो यहाँ पर मैंने बोनलेस पीस चिकन के ले लिए हैं, जिनको ऐसे लंबे स्ट्रिप्स में कट कर लेंगे और इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसमें डालेंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और यहीं पे डाल देते हैं हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर, काली मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक और यहाँ पे इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब डालेंगे एक टेबल स्पून भर के कॉर्नफ्लोर या जो कॉर्न स्टार्च होता है और इन सबको मिक्स करके साइड में रख देते हैं। अब एक बाउल में हम एग को तोड़ लेते हैं। आप एग की क्वांटिटी एक की जगह दो भी ले सकते हैं। इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर डालेंगे, थोड़ा सा नमक और दो पिंच हम गरम मसाला डाल देते हैं। यहाँ मैंने किचन किंग मसाला डाला है और इसे थोड़ा सा फेंट लेते हैं। तो एग हमने बीट कर लिया है, चिकन पे सारी चीज़ें लगा दी हैं और यहाँ पे हाफ इंच अदरक को ग्रेट कर लेंगे। चार से पाँच गार्लिक को ऐसे क्रस्ट कर लिया, आप चॉप कर सकते हैं। कुछ हरी या लाल मिर्च जो भी आपके पास हो कट कर लेंगे। यहाँ थोड़ा सा बीन्स को कट कर लिया है, गाजर को ऐसे फाइन चॉप्ड कर लेंगे। शिमला मिर्च, स्प्रिंग अनियन जो होता है उसका हरा वाला वाइट वाला दोनों पार्ट अलग है। एक मीडियम साइज़ के अनियन को भी ऐसे ही फाइन चॉप्ड कर लिया है। सारी सब्जियों को हमें थोड़ा फाइन कट कर लेना है। यहाँ पर मैंने राइस को कुक कर लिया है। जितना हम नॉर्मली चावल बनाते हैं उससे थोड़ा कम पानी डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक टीस्पून भर के ऑयल और कुछ ड्रॉप लेमन जूस का डाल के इसे कुक कर लेंगे। और जब ये पक जाएगा तो तुरंत इसे फोक से चला के चावल को खोल देंगे तो ये बहुत ही खिले खिले बनेंगे। यहाँ पे एक पैन में मैंने ऑयल को अच्छा गरम किया है, जो चिकन मैरिनेट किया था यहाँ पे डाल देते हैं और इसे थोड़ा मिक्स करने के बाद हम इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। इससे बहुत जल्दी से कुक हो जाएगा फटाफट। तो यहाँ मैंने थोड़ी देर के लिए इसे ढक दिया था। देखिए चिकन अच्छे से गल गया है। तो इसे अब हम एक साइड में कर देते हैं, क्योंकि सारी चीज़ें हम एक ही पैन में करेंगे बहुत अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे थोड़ा सा साइड में ऑयल और ले लेंगे और उसी में जो चॉप्ड गार्लिक, ग्रेटेड जिंजर और चिलीज़ थे, बस ज़रा सा इसमें ऑयल में फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद जितनी सब्जियां हैं सब यहीं पे डाल देंगे। साथ में स्प्रिंग अनियन का जो वाइट वाला पार्ट था वो भी डाल देंगे। और सारी सब्जियों को डालने के बाद हम यहीं पे चिकन को साथ में लेते हुए एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ फ्लेम को कंटिन्यूअस हाई पे रखना है। जब इसे हम दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे उसके बाद सारी सब्जियों को किनारे कर देंगे।
और यहाँ पे हमने साइड में थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और यहीं पे जो एग था उसको बीट कर लेंगे, थोड़ा सा फेंट के यहाँ पे हम डाल देते हैं। और इस टाइम फ्लेम को थोड़ा मीडियम कर देंगे क्योंकि एग थोड़ा नीचे जल्दी लगने लगता है। बस ज़रा सा नीचे ये होगा तो तुरंत इसे मिक्स कर देना। यहाँ पे एग को ओवर कुक नहीं करना है। देखिए थोड़ा हल्का सा ये इसमें गीलापन होना चाहिए। बस तुरंत हम सारी चीज़ों के साथ एग को मिक्स कर देंगे। इससे सारे चीज़ों में बहुत अच्छा सा फ्लेवर और बहुत टेस्ट इससे बढ़ जाएगा। यहीं पे हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर, थोड़ा सा नमक और सारी चीज़ों को हम फिर से मिक्स कर देंगे। अब फ्लेम को हम हाई कर सकते हैं और यहीं पे जो हमने राइस को कुक किया था डाल देते हैं। देखिए कितने खिले खिले चावल बने हैं। तो जैसे यहाँ पे डाल देंगे हम एक टीस्पून भर के सोया सॉस डाल दिया है, एक टीस्पून विनेगर डालेंगे और दो टीस्पून भर के रेड चिली सॉस जो हॉट सॉस होता है वो डाल देते हैं। इस जगह पे आप ग्रीन चिली सॉस या गार्लिक चिली सॉस भी डाल सकते हैं और इन सबको हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। हाई फ्लेम पे सारी चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया। इसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन डाल देते हैं। कुछ लोगों को Fried Rice में टोमेटो सॉस भी अच्छा लगता है तो आप डाल सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ ड्रॉप हम पानी के डालेंगे, बस सिर्फ छींटे मार के इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। इससे ये चिपकेंगे नहीं, लेकिन थोड़े से Fried Rice सॉफ्ट हो जाएंगे। देखिए अभी भी ये बिखरे बिखरे हैं, लेकिन यहाँ खाने में ये बहुत अच्छा लगेगा। स्टीम के वजह से सॉफ्ट हो जाएंगे। बस ये हमारा Fried Rice बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही फ्लेवरफुल तैयार हो गया है। आप सेम तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। और आप इसे चिकन मंचूरियन या चिकन चिल्ली के साथ सर्व कर सकते हैं या कुछ सॉस लेके ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ वीडियोस के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट भी करें। Thanks for watching.